दोस्तो नमस्कार मैं हूँ आप सभी का दोस्त हैपी राइडर गजानन पाटील आप सभी में मेरा जितंतर आत्म को मेरा सप्रेम नमस्कार दोस्तो आज हम आये है जोगेश्वरी कुफाए देखने के लिए जोगेश्वरी कुफाए भारत के मॉंबई उपनगर जोगेश्वरी में स्तीट एक परमभिक हिंदू कुफाए टॐरों के मुर्तियों में से एक है यह कुफाए 220 से 550 pouco है यह कुफाए हिंदो दियोथा जोगेश्वरी की है तुर्शु बदिस सब्द लख्शति वासी अंतर कोड़ेत नुष्यैं मेरे मित्रप नوسीर जो इत्यास तर्द्निय है और इनका कफी इसमें नौलेज है नोपत्रे सर मैं इन गुफाओं के बारे में आना पहें दे रहे है थेंक्यू नीड मात्रे सर कुफा की ओर जाने के लिए यह एक रास्ता है कुछ वाटर स्टोरेज जैसा बनाया है और देखिए यह में गेट है फिन स्टेप से हमें अंदर के ओर जाना है अंदर की साइड में यह सिविलिंग है और यहां वातावर बड़ाई प्रसन्न है यहां आती ही एक अलोकी किवे प्रभा दिखाई देती है मन बड़ा प्रसन्न हो जाता है हमने शांत चित्त से इस सिविलिंग का दर्शन लिया आशिपात पाप्त किये कि अजर से अविलिंग का दिखाई इस सिविलिंग का देट लाँ से इस अरोकी का भाइsy से इस से आइड वाताई द मिच दल्बू का अान वाताई आश्यों इस चोटी से गुफा में बजरंग बली की मुर्ति विराजमान है इतियासकार और विद्वान वाल्टर स्पिंग के अनुसार जोगश्वरी भारत का सबसे पुराना प्रमुक गुफा मंदीर है कुल लंबाई के संदर्व में यह सबसे बड़ा है यहाँ पौशने के लिए मुंबई उपनगर जोगश्वरी रेलो इस्टेशन से आटो रिक्षा बस सेवा अधि उपलब्द है योगश्वरी रेलो इस्टेशन से पैदल चलकर लगबग आदे गंटे में यहाँ हम पौश सकते हैं यहाँ गनेश जी की भव्य मुर्ती दिखाए दिती है गनेश जी की यह मुर्ती देखकर मन बड़ा ही प्रसन हो जाता है जोगश्वरी गुफा के अंदर आने के लिए यह दूसरा गेट है दिखिए यह सब स्टेर केस पास करके हमें अंदर की ओर अग्रसीत होना है पुराने जमाने की यहाँ ट्रेनेश सिस्टीम है देखिए यहाँ साइड में कैनल बनाया गया है वहाँ से पानी एकत्रित होके इस चिंबर में जमा होता है टैंक में जमा होता है इस पास टाइम्स ड्रेनेश सिस्टीम दो एक्सेस वाटर मस्ट को आउट साइड थू प्रापर वे यह चानल बनाया गया है देखिए कितना लंबा चानल बनाया गया है बड़ाई सोचकर इस पानी को ट्रेनेश की साइड से इस ग्याप से पहार की और निकला गया है हमारे पुरोजों की इंजिनिरिंग देख कर हम बड़े ही तंगर रहे जाते हैं बड़ा ही सर्प्राइज लगता है हमारे पुरोजों का ग्यान और टेक्नालोजी इंजिनिरिंग देख कर देखिए गुफा के इस साइड में छट से पानी टपक रहा है इस छट के बराबर उपर की भाग में अतिक्रमन है और अतिक्रमन चारो और घिरा हुआ है उनका टेनेज का पानी यहां से लिख होकर निचे टपक रहा है हमारी प्राचिन धरोर की यह आवस्ता देख कर बहुती बुरा लगता है हमें सब देशिवासियों को इसके बारे में जरूर सोतना चाहिए इस साइड की इंटरंस में दिखिए यह प्रवेश द्वार का बड़ाई अच्छा फ्रेम है समय के चलते हुए प्रवेश द्वार के ऊपर आजबाज में बड़िया नक्षी काम था बड़िया मुर्तिया थी लेकिन अभी ओ तेरे देरे ख्षेन होते जा रही है कुछ एक जमाने में यह बहुत वैवशाली गुफाये थी समय के चलते चलते थोड़ी खेनता अगस में जरूर आ गई है यहां भी एक अभव्य प्रवेश्ट्वार है प्रवेश्ट्वार के दोनों साइड तारवानों के सिल्प है कुफा अंदर की साइड बड़ी ही भव्य दिव्य है गुफाव में च मुर्तिकला पैनल है जो सेवधर्म के विविन प्रसंग को दर्शाता है जिन में शिव और पारवदी का विवाह अंदका सूर का वद शिव द्वारा रावन को अपने शिश्य के रूप में स्विकार करना शिव और पारवदी का सारी पाट खेलना नटराज और लोकुल शा शिव सामील है पारवदे नटराय cya यसव तो सूरस उजिन्क्लां को आसि में शिव Contin lag भी शिंगालर मने में ये तो और अंदि हजिए हो पारवदी हो क्यों राट शिव और आख करने साल आख करने ड़ू गरणि होँ हो भी जरी में आख करने आख करने नटरा गुफा में जोगेश्वरी देवी की एक सुन्दर मुर्ती है और पैरों के निशान भी है। इस जोगेश्वरी माता के नाम से यह ख्षेत्र जोगेश्वरी नाम से प्रशिद्ध है। कुछ वराटी फैमिली की यह देवता है। गुजरात के कुछ प्रवासी समोह द्वारा उनकी पुजा भी कि जाती है। तो यह हमारे पुजरी महोदे है। नमस्कार सायब, नमस्कार, नाव काई तुम्छेतन पाटिल। तुम्ही कती पसुन दिविजी सेवा करता है। जोगेश्वरी देवीचेगी, सेवा करून, तुम्हाला खुप आनन्द होतो आहे, और साधारांता इथे बक्त लोग कदी आनी क्यावा क्यावा जासता हेता, की रेगुलर अचेता, नवरात्री नवरात्री मरे येता, शिवरात्री लायेता, और बहुतेक दरी अपने जोसा तुम्हाला बीटु नमाला को आनन दाला, धन्यवार, जैए शंकर, जैए संकर यहाँ कुछ पुजा पाट मंत्रचार आधी चल रहा है यहां पुराने जमानी का एक वाटर स्टोरेज है दिखिए यह सेक्षेन का इसा कुवे जैसा बनाया है और दिस इज अंडर्ग्राउंड वाटर स्टोरेज दिखिए यहां एक सुन्दर सिल्प दिखाए दे रहा है यह सिल्प है आम के पेड़ के नीचे सुरु सुन्दरी का और यह सिल्प बहुत अच्छे कंडिशन में है हाई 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 गुट मॉर्निंग वेरी गुड वेरी गुड तुमसे यूट्यूप लटाइकल पर कमिये अब हम गुफा की उपरी साइड जा रहे है उपर एक दत्त मंदिर है देखिए यह उपर से नीचे की गुफा का सेक्छन कैसा दिखता है कुफा की चारों और अतिक्रमन हो गया है गुफा की इस सेक्छन में दत्त मंदिर है यह स्टेप्स उतर के निच्चे की ओर जाना है एक्चुली यह जो दत्तम मंदिर के जो गुफा है यह निच्चे की गुफा से उपर के ओर है यानि फर्स्ट प्लॉर पर है दिखे यहां से व्यू कितना सुन्दर दिखता है सामने जो गुफाती मंदिर था वो सिक्षेन है यह गुफा काफी न्यारो और शार्ट है सामने त्रिवो की दत्त की मुर्ती है ध्यान कक्ष के लिए एक काफी बढ़िया गुफा है क्योंकि यहां डिश्टरवांस कुछ नहीं है इस मुर्ती के पीछे जो ग्याप है वहां भी कुछ स्टोरेज रखने के लिए जगा है बूरू बीन जग में सार नहीं बूरू बीन जग में सार नहीं सद गुरू प्रेम समाया मन में योगेश्वरी गुफा की आज की ट्रीफ हमारी बड़ी सक्सेस्पूल रही है हमारे मित्र नविन भात्रेसर ने हमें काफी बड़ीया जान करे दी है इसका एतियासिक, धार्मिक और स्थानिक महात्म्य हमें बहुत अच्छी तरसे समझाया है एक कुछ प्राचिन ड्राइंग्स उनने दी है नविन भात्रेसर का मैं दिल शे शुक्र गुजार हूँ